कल है 14 दिसंबर, यानी शुरू होने वाली है कल से तीन मैचों की test series Pakistan versus Australia के बीच। देखने को मिल सकता है टक्कर का मुकाबला, या यूं कहे कि ऑस्ट्रेलिया की टीम पड़ सकती है पाकिस्तान की टीम पर भारी। खासकर जिस तरह का ये साल पूरी ऑस्ट्रेलिया टीम के लिए गुजर रहा है, काफ़ी बेहतरीन साल रहा है ऑस्ट्रेलिया की टीम के लिए। सारे ही खिलाड़ी उनकी दमदार फॉर्म में चल रहे हैं, बैक टू बैक जिस तरह आईसीसी ट्रॉफीज़ अपने नाम कर रहे हैं। कल पाकिस्तान की टीम पर ऑस्ट्रेलिया भारी पड़ सकती है और कहीं ना कहीं लगता है कि शायद कहीं ऑस्ट्रेलिया की टीम पाकिस्तान की टीम को कमज़ोर तो नहीं समझ बैठी है, क्योंकि भले ही टेस्ट मैच की सीरीज़ कल से चालू हो रही है, पहला टेस्ट मैच कल होने वाला है, लेकिन एक दिन पहले आज ही ऑस्ट्रेलिया की टीम ने कर दिया है अपनी Playing XI का ऐलान, जो कल ऑस्ट्रेलिया की टीम उतरने वाली है मैदान में, जिस Playing XI के साथ उसका ऐलान पहले ही आज कर चुकी है। यहाँ पे सीधा सीधा खुली चेतावनी दे दी है पाकिस्तान की टीम को कि देखो हमारी Playing XI तो यही होने वाली है, तुम इसे देख लो और देख लो कि भाई तुम्हारी Playing XI क्या होगी। लेकिन यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया ने अपनी Playing XI का ऐलान कर दिया है, कप्तान पैट कमिंस की कप्तानी में उतरने वाली है, स्टीव स्मिथ वाइस कप्तान होने वाले हैं। तो साथ ही एक चीज़ यहाँ देखने को मिली है, सरप्राइज जो मिला है, ट्रैविस हेड को बनाया है को वाइस कैप्टन। दो वाइस कप्तान होंगे, स्टीव स्मिथ तो होंगे, लेकिन साथ में वाइस कप्तान की ड्यूटी ट्रैविस हेड भी निभाते हुए नजर आने वाले हैं। जिस तरह बैक टू बैक मैचेस में उन्होंने परफॉर्म किया है, ऑस्ट्रेलिया के लिए क्लच प्लेयर साबित हुए हैं। यहाँ पे डब्ल्यूटीसी फाइनल में भी शतक लगाया था, तो ओडीआई वर्ल्ड कप के फाइनल में भी शतक जड़ा था, तो ऑस्ट्रेलिया को दो back to back ICC trophy जिताने में सबसे अहम योगदान निभाया था। उनकी एबिलिटीज़ पर ट्रस्ट किया ऑस्ट्रेलिया की टीम ने और वाइस कप्तान प्रमोट किया है उनको। इसी के साथ डेविड वार्नर Playing XI में शामिल है, जो कि अपने करियर की आखिरी टेस्ट सीरीज़ खेल रहे हैं। पहले टेस्ट मैच में नजर आएंगे तो ओपनिंग करेंगे उस्मान ख्वाजा के साथ। इसी के साथ एक बार ऑस्ट्रेलिया की जो कल के लिए Playing XI होने वाली है उस पर नजर डालते हैं। David Warner, Usman Khawaja, Marnus Labuschagne, Steve Smith, Travis Head, Mitchell Marsh, Alex Carey wicket keeper, Mitchell Starc, Pat Cummins कप्तान, नेथन लायन, जॉश हेजलवुड। यहाँ पे हम Playing XI में देख सकते हैं कि स्पिनर नेथन लायन की वापसी हुई है, जो कि एशेज़ के बीच में जिन्हें काफ इंजरी हो गई थी और रूल्ड आउट हो गए थे, एशेज़ से बाहर हो गए थे, लेकिन अब कल पहले टेस्ट मैच में नजर आने वाले हैं, वापसी कर रहे हैं। तो इसी के साथ हमें पेस तिगड़ी इनकी देखने को मिलने वाली है, कप्तान पैट कमिंस, मिचेल स्टार्क और जॉश हेजलवुड की। यहाँ पे कल का मुकाबला देखने वाला होगा कि रोमांचक होता है या फिर नहीं। यहाँ पे भारी पड़ती है ऑस्ट्रेलिया की टीम पाकिस्तान पर या कुछ अलग ही देखने को मिलता है। बाकी आपको ऑस्ट्रेलिया की ये Playing XI कैसी लगी मुझे फटफट से कमेंट जरूर बताइए। अगर Toofan Sports इसको लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा।